पंजाब के घमासान में पाकिस्तान की भी एंट्री हो गई। मनीष तिवारी ने कहा कि पंजाब की कलह से पाकिस्तान को फायदा होगा। सीमा पर लगातार साजिशें होती हैं। पंजाब जैसे बॉर्डर स्टेट के लिए अस्थिरता ठीक नहीं है, ये कह रहे हैं मनीष तिवारी। मनीष तिवारी ने captain amarinder singh की भी तारीफ की है। कैप्टन राष्ट्रवादी और धर्मनिरपेक्ष हैं, देश हित में फैसला लेंगे। तो एक बार फिर लॉबिंग शुरू हो गई है कैप्टन और Navjot Singh Sidhu के खेमे में।
पंजाब में अस्थिरता होती है तो सबसे ज़्यादा खुशी पाकिस्तान की जो डीप स्टेट है, आईएसआई है, उन लोगों को होती है कि हमको शायद फिर एक मौका मिल जाएगा अपने मंसूबों को अंजाम देने का। और इसमें लोग सुलझे हुए लोग हैं। पंजाब से 10 congress के सांसद हैं। अधिकतर लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने परिवार आतंकवाद की उस आग में निछावर किए हैं, उनके परिवारों का नुकसान हुआ है। congress को भी समझते हैं, देश हित को भी समझते हैं। उनसे और बाकी सुलझे हुए लोगों से बात करके सबसे पहली प्राथमिकता ये है कि पंजाब की राजनीतिक स्थिरता को बहाल करना चाहिए। कैप्टन साहब को उनके परिवार के साथ हम लोगों का एक रिश्ता रहा है और जहां तक मैं कैप्टन साहब को समझ पाया हूं, वो एक धर्मनिरपेक्ष इंसान है और राष्ट्रवाद उनमें कूट कूट के भरा हुआ है। फौजी होने के नाते और जो लिखते पढ़ते हैं, तो इन सब परिस्थितियों को मद्देनज़र रखते हुए कैप्टन साहब अगर कोई फैसला करेंगे तो मुझे लगता है कि वो फैसला देश हित को सामने रखते हुए ज़रूर फैसला करेंगे।
और विनोद शर्मा जी हमारे साथ मौजूद हैं, वरिष्ठ पत्रकार। विनोद जी, किस तरह से आप देखेंगे मनीष तिवारी के इस बयान को? वो captain amarinder singh से उम्मीद लगाकर बैठे हैं कि वो कुछ फैसला लेंगे और स्थितियां जो हैं वो दुरुस्त हो जाएंगी। उनको फैसला लेने लायक छोड़ा कहां आलाकमान ने?
नहीं, वो फैसले की जो बात कर रहे हैं मनीष कैप्टन साहब के नजदीक रहे हैं और मनीष अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं, पढ़े लिखे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं।
हम्म
वो शायद बीजेपी जाने की जो चर्चा उस संदर्भ में बात कर रहे हैं, वो इस संदर्भ में बात नहीं कर रहे कि वो दोबारा सत्तारूढ़ हो जाएंगे, दोबारा से मुख्यमंत्री हो जाएंगे।
हम्म हम्म हम्म
देखिए, बात सच है। देखिए, दो जो मुद्दे नवजोत ने उठाए हैं शायद उनसे मैं एग्री करता हूं। नवजोत की प्रॉब्लम यह है कि नवजोत कभी कभी बात ठीक करते हैं लेकिन अंदाज गलत होता है, और अंदाज इतना गलत होता है कि जिसको आप वो रूबरू हो रहे होते हैं जिससे, वो शायद उनकी स्टाइल से इतना हतोत्साहित हो जाता है कि उनको सुनना बंद कर देता है।
हाँ, हम्म हम्म
देखिए, जहां तक एजी का सवाल है, एजी वकील थे, एपीएस देओल वकील थे सैनी के, और सैनी के खिलाफ मुकदमा चल रहा है जो गोलीकांड हुआ था जब जहां गुरु ग्रंथ साहब की बेअदबी हुई थी उसके बाद, तो वहां तक तो मैं समझता हूं सही बात है कि एडवोकेट जनरल उनको लगाना उचित फैसला शायद नहीं था।
हम्म हम्म
हालांकि वकील जो होते हैं वो जिसकी वकालत करते हैं उसके नहीं हो जाते, ये सोचना बिल्कुल गलत है मेरे हिसाब से।
हम्म हम्म हाँ हाँ
अगर आप इस तरह से सोचेंगे तो फिर कोई वकील तो सियासत के काबिल ही नहीं रहेगा।
हम्म
हमने देखा है चिदम्बरम को बीजेपी के लोगों के लिए इलेक्शन केस लड़ते हुए और अरुण जेटली को चिदम्बरम के लिए केस लड़ते हुए।
जी हाँ हम्म
तो ये जो उनका जो हलफ उठाते हैं वकील, उनमें वो मना नहीं कर सकते किसी ब्रीफ को, कोई अगर कोई याचक उनके पास जाए कि हमारे लिए।
हम्म लेकिन सर राजनीति में ये उतावलापन जो है ये कितना जायज है?
ये देखिए,
क्योंकि सिर्फ एडवोकेट जनरल की बात नहीं है, डीजीपी की नियुक्ति पर भी सवाल उठ रहे हैं और भी कई अहम मुद्दे हैं।
उसमें आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं, उस पर आ रहा हूं।
हम्म हम्म
देखिए, मैं आ रहा हूं। तो मैं आपको ये कह रहा था कि Navjot Singh Sidhu ने आज के दिन क्या किया है।
हाँ
आज के दिन जो लोग उनके साथ थे, जो उन्होंने मुहिम चलाई कैप्टन अमरिंदर के खिलाफ, उन लोगों में से कई लोगों को उन्होंने नाराज कर लिया है।
जी, हम्म
चीफ मिनिस्टर को नाराज कर लिया है। सुखजिंदर रंधावा, जिसपे सबसे ज्यादा मत था एमएलए का कि उनको मुख्यमंत्री बनाए, उनको मुख्यमंत्री नहीं बनाने दिया और उन्होंने कहा कि इनको मुख्यमंत्री मत बनाओ।
सही बात है, सही बात है। हम्म हम्म
अब आज के दिन
हम्म सुनील जाखड़ का नाम भी शामिल है उसमें।
इस बात से नाराज हैं कि उनको होम मिनिस्ट्री क्यों दे दी।
हाँ हाँ
दूसरा कि वो डीजी जो अपॉइंट हुआ है, अब मैं उनको समझाता चलूं कि ये जो डीजी अपॉइंट हुआ है ये एक स्टॉप गैप अरेंजमेंट है, क्योंकि डीजी परमानेंटली अपॉइंट नहीं हो सकता जब तक आप 3 मेंबर की पैनल यूपीएससी को नहीं भेजते, और उसमें जो सीनियरिटी जूनियर, जो सीनियर जूनियर होते हैं उसके हिसाब से डीजीपी नियुक्त होता है, और उसमें भी सरकार को अधिकार होता है, क्योंकि ये सुपर टाइप स्केल पोजीशन है कि वो अपने मनपसंद का डीजी लगा सके, 3 में से एक।
हम्म हाँ हम्म हम्म ठीक है, ठीक है, ठीक है।
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम 6 बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।